नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव खबर, मैं हूं आपके साथ शोभना गोस्वामी। रीवा के हनुमना के अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायत बगैहा से सेल्समैन की दबंगई का एक मामला सामने आया है, जहां पंचायत भवन में स्थित सरकारी राशन की दुकान के सेल्समैन रावेंद्र मिश्रा खुद को कमलनाथ सरकार समझ बैठा है, जबकि ग्रामीणों की माने तो हर रोज सुबह नौ बजे सेल्समैन रावेंद्र मिश्रा ग्रामीणों को राशन देने का हवाला देकर बुलाता है और ग्रामीण राशन की दुकान पर इकट्ठा होते हैं, लेकिन सेल्समैन रावेंद्र मिश्रा वहां नहीं आता। शाम चार बजे किसी और को भेजकर सर्वर ना चलने का हवाला देते हुए जाने को कहता है। साथ ही ग्रामीणों ने सेल्समैन पर आरोप लगाया कि महीने में सिर्फ दो से तीन दिन ही दुकान खोली जाती है और जब कोई ग्रामीण सेल्समैन रावेंद्र मिश्रा से ये बात पूछने की हिम्मत करता है तो सेल्समैन उससे बदसलूकी करता है। ग्रामीणों ने सेल्समैन पर कम राशन देने का भी आरोप लगाया। ग्रामीणों ने इसकी शिकायत एसडीएम मऊगंज और सीएम हेल्पलाइन पर की, लेकिन भ्रष्टाचारी सेल्समैन पर शिकायत के बावजूद अब तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है।
है मतलब हमारे पंचायत में जो है तो इलेक्ट्रॉनिक कांटा नहीं है। मजदूरों को दस किलो खाद्यान्न दिया जाता है तो पाँच सात किलो उतरता है।
तो ये थी रीवा से हमारे संवाददाता प्रद्युमन शुक्ला की रिपोर्ट। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए लाइव खबर।